हेलो माई दे सुडेंट्स, आज हम वेव ओप्तिक्स के लीडर स्रीज के पॉइंट्स करने दा रहे हैं, कुछ बात मैं आपसे कहना चाहता हूं, उठा हुआ हर हाथ दुआ के लिए नहीं होता, जुका हुआ हर परदा हया के लिए नहीं होता, कई बार चिराग भुद जाते ह हैं, अपनी ही गलती से, कसूर हर बार हवा का नहीं होता, अब यह जो लीडर स्रीज के पॉइंट्स है, यह हर एक्जाम के लिए इंपोर्टेंट है, चाहे वो बोर्ड के एक्जाम हो, चाहे वो नीट का एक्जाम हो, तो आप साथ-सथ हर पॉइंट को नोड करते जाएंग तो नो हम फर्स्ट अपने को बेसिक से चलते हैं, सबसे पहले बाब को दाता हूँ, जिस तर्ग हम यूज करेंगा, आपको पता होना चीह, कि वेव क्या होता है, तो वेव एक तरह की डिस्टर्बेंस होती है, जिससे अनर्जी आगे चली जाए और वो बोडी वही रहे, जैस इसके बाब बास आता है कि वेव कौन कौन से टाइप के होती है, कुछ वेव होती है, जिनको चलने के लिए मेडियम चाहिए, उसको बोलते है, मेकैनिकल वेव, किसी को चलने के लिए मेडियम नहीं चाहिए, इसको बोलते है, एम वेव, और जब पार्टिकल खुदी वेव इतना सारा पढ़ने के नीट नहीं है, क्योंकि अपने को में में पॉइंट्स कढ़ने है, तो आपको यह बात का पता होना है, जो लाइट है ना, उसके लिए दो खासियत होती है, सबसे पहले तो क्या, वो ट्रांस्वर्स नेचर की है, यह हमेशा ज्यान रखना, ट्रांस्व बात ये electromagnetic wave है, जिसको चलने के लिए क्या चाहिए, चलने के लिए क्या चाहिए, medium नहीं चाहिए, उसका हम बोलता है electromagnetic wave, आप तक आपको दो wind पता होने थी हैं, आगे बढ़ते हैं बच्चों, आप थोड़ा सोफ लिए हम लेते हैं, अब हम स्टार्ट करते हैं basic theory से, पहले basic theory के बारे में पढ़ लेते हैं कि क्या-क्या चिदे हमने जिन्दिकी में देखी इसके बारे में, सबसे पहला हमारे पास आता है Newton की theory, Newton में ये मालता कि जो light है वो particle nature की है, Newton की इस theory को corpuscular theory भी बहुते हैं, ये मैं इसलिए पहला हूँ कि objective questions कहीं से भी आ सकता है, ये बस सुनने से आपको याड हो जाएंगे, जो Newton मानता था कि हज़े से particle होता है ना, particles, corpuscules को, उसमें भी particles में लेगो, लाज़को में कहेंगा LES, corpuscules में भी कहाएगा, लाज़को में LES, तो corpuscules क्या मनता था, Newton से मनता थी, corpuscules होते हैं, वो light के particle का नाम जिया था, तो पहली बात तो कैसे मज़ा है, Newton की छोरी को corpus के लिए छोरी बोलते हैं, और particle nature को शोर करती है, Newton क्या था, वो बचारा, speed of light, speed of sound से डील कर रहा था, जो sound है, वो solid में जादा चलती है, ज़र जब आपको बच्पन में कहते हैं, आप railway track पे कान लगाओ, तो train की वाद जो track पे आ जाएगी, बाहर से और नहीं आएगा, solid में जैसे है, sound जादा तो speed चलती है, तो Newton ने ये कहा दिया, कि ऐसे ही जो speed जो है light की मोर होती है, dancer media, ये इसकी limitation बन गी, इसने ये भी कह दिया कि अलग अलग कलर की light जो होती है न, जो अलग अलग कोर्पस कल्स होते हैं, वो अलग अलग साइज की होते हैं, और अच्छी बाप देखो ये है कि पूरे दुनिया ने पचास सालों तक इस पे विश्वास किया, बाप भी ये discard करीगी, पर हाईगन की तियोरी आई, बाप भी discard होगी, पर हमारे पास Einstein ने प्ताया कि dual nature होता है, वो आए, अब ये तो समझा गया, अब इसकी कुछ लिमिटेशन थी, एक तो डैंशन मीने माला गल्प पता गया, और ये अलग लग लग कोर्पस कर्ज जो है, ये तो बात ये फैंक रहा था है, अब इसके बाप इसकी कुछ लिमिटेशन थी, अब ये इसके इन सबको नहीं बता पाये था, आगे बढ़ते हैं हम, फिर आता हाईगन ने अपने ठियोरी दी, इसको पूरा डिटेल में पढ़ेंगे, मतलब शोर्ट में फारी डिटेल पढ़ेंगे, इसने पहला कि वेव नेचर होता है, लेकिन ये दो गल्तियां करेंगे, पहले इसकी गल्तियां सुननो पर इसकी अचीवमेंट जादा है, ये छोरी सक्सफूली सब बातों करेंगे, इसने कहाता कि लाइट को चलने के लिए मीडियम चाहिए, उस मीडियम नम होता है इथर, इसको पता नहीं था कि वेक्यूम ही पहले लाइट चलती होगी, इसको लगा कि जैसे एर बरी होई है, ऐसे कोई पूरे ब्रमान के अंदर एक है, वह सकता है, आगे खलके वह पुरूब भी हो, इसकी बात, लेकिन अभी हम वानते है कि वेक्यूम भी होता है, उसके जो लाइट है, वह लोंगे टूनल वेव कि है, हाला कि अब अपने पता है, तो लाइट है वो लोंगे तूनल नहीं हो कैसी है, ट्रांसवर नेशर की ह यह सबी चीज़ों को टार्गेट कर रहा हूं इसमें बोल्ट को भी निट को भी और मेंस को भी वेवलेट आपको नॉलिज के लिए पता होना चाहिए जो भी हम स्मोलेश डिस्टर्बिंग पार्टीकल की बात करेंगे वेव के इंदर इसको वेवलेट बोलेंगे हमको दिखेगा नहीं जैसे बायोलोजी के इंदर सेल नहीं दिखता आपने को कभी स्ट्री में एटम नहीं दिखता ऐसी वेवलेट वेव अप्टिक्स में दिखता नहीं है वेवलेट हर स्मोलेश डिस्टर्बिंग पार्टीकल का एक इमेजनरी नाम बाहन लो जैसे किसी को क सब्सक्राइब में के वड़ें रिए उपर वीचे उट रही है वह पटक का क्या कर लाएगा वेवलेट पर इनकी जो कवरिंग है उसको बोलेंगे वेव फॉरंट मैंसे वाटर के ऊपर है यह वाटर नीचे के उपर पैस होता है इसके साथ और नीचे जा रहा है और उपर दो उसे वोटर के पार्टिकल बैसे चलते हैं तो यह जो पूरी ज कैसी कैसी जोती है हुएं लाइंट सोस के लिए से हो दूर को इस में बहुत हो रही है इसलेंट्रिकल가지고 हो रही है इस बसाद गलती करते हैं अक्सर दूरना है मत कर देना work होता है ने इस ससे ओपन गर जात कि धा इन यहां पर चल रही है लाइट अनर्जी यह है हमारे पास वेफ जो पार्टिकल्स वाइबरेट करते हैं वो पर्पेंडिकुलर करते हैं वेफ फ्रेंट के तो तूइन ट्राइवल करती हैं वो करती वेफ हैं फ्रेंट के परपेंडिकुलर नों के का वह जा रही तो यह सारे वेफ फ्रेंट फ्रेंट इसको बोलेंगे एक गो गानलज को वोलते हैं बक हमेशा ही जो रिखोरेंड के यौह बता है है प्रपाइंडिक्टर यह आपको पता हुए चलिए अपनी जो है सारी की सारी थेयोरी जो है कि 90 मेंने खतम कर दिया फॉर्म लेकर पर आएंगे दस परसेंट क्या बच गया वेफ थेयोरी को एक्स्प्रेंड करने के लिए इन्होंने कुछ इसके बाद मैं अपनी तरह से पॉइंट आपको बता देता हूं आपको टीन पॉइंट पर मैं सीधा सीधा प्रकास डाल देता हूं सबसे पहला पॉइंट तो यह कि किसी भी वेव फ्रेंट का हार क्वाईट फ्रेश स्रोर्स ओफ एनर्जी यह भी आगे डिस्ट्रिबंस देगा यह भी यह भी हर एक पार्टिकल आगे अगे शनर्जी देगा है इसको बोलते हैं प्राइमडी वेव लेट अ गलु क्राइमरी यह वाला देने वाला प्राइमरी लेने वाला सिक्ने इसके बाद मरपास इस तरह से से इन्होंने जो अपनी इनर्जी वो आगे डिस्ट्रिब्यूट नहीं ये सारे स्केंटरी वेवलेट है वानलो ये ए था ये बूर्बी ये ची तो ये एडज बेशी डास जिसकांडरी वेवलेट है इन्पे जो कवरिंग जो को थे इसको बोलते हैं secondary wave friend यह प्राइमरी वेव फ्रेंट था दूरह न लिखेंगा हम है नंकी चोप्राइमरी वेव फ्रेंट यह से स्केंडरी वेव फरेंट। दूसरी बात ये दो अनर्जी है, ये चलती है श्पीड ओफ लाइट से, श्षी से चलती है। ये दो बात ये इन्होंने बताई थी ये ये मैंने यहाँ पर लिख दी है। क्या क्या बात लिख दी मैंने एक तो हर पार्टिकल जो है वेफरेंट के पर वो फ्रेस सोर्स ओफ डिस्टर्बेंस है जो स्केंडरी वेवलेट की कवरिंग हो गी है एन्वेलप होगा उसको बोलेगे हम स्केंडरी वेफरेंट टोटी सरी बाद यह स्पीड ओफ लाइट चलत यह हम आचुके हैं अब इंटर्फिरेंज में ज्यादा आपका टाइम नहीं लोगा मैं सारा का सारा जो टोपिक है वो बस इसी में ही समझा दूगा इंटर्फिरेंज और डिफ्रेक्शल में डिफ्रेंस देखेंगे बहुत सिमिलर से फारम्ले है इसलिए पहले ये एक समझ दो पिनमें डिफ्रेंस केंदे दूसरा भी समझा दूगा देखो क्या होता है बच्छो यहां पर हमने क्या किया दो सोर्स लिए यहां से लाइट ज हो सकता है कि इनका है ना करश्ट से करश्ट मीट हुआ हो और ट्रफ से ट्रफ मीट हुआ ऐसे तो इनकी नर्जी मैक्सिमम हो जाएगी यहां पर चमक प्रड्यूस होगी होर कि एक वेव का कर स्थ हो दूसरे का द्रथ हो कि कि यहां पर और्जी खत्म होजए यहां पर फ्रींद प्र लीजहूर इलिफ और रोह मतंब मिनिमा जब दून को बोलते हैं हम interference क्या बोलते हैं इंटरफेरेंस इसके दो टाइप होते हैं टो कंस्रॉक्टीव एक डिस्टॉक्टीव एंटरफेरेंस को इसके न्युम दिसक्रॉक्टीव बनना और जी मिनिम्मम वन होना मतलब घटना कि चीज़ काम होना तो अपने को अब तक समझा गया अनरजी के मिलने को बोलते हैं इंटर्फेरेंस वो सकता है कंस्ट्रक्टिव हो सकता है डिस्ट्रक्टिव हो आई यह हम थियोरी इसकी सारी स्टार्ट करते है और फिर उसके बाद डिफ्रेक्शन करेंगे that's all चली वच्चो हमारे पास अब फ्रस्ट फॉर्मला आ गया जो यह वेव जा रही है यह प्रस वन का कंसेप्ट है कि कोई भी वेव कोई भी चीज़ ऐसे हम करेगी पार्टिकल ऐसे हम कर रहे है तो उनकी एक्वेशन होती है यह वाई इक्वल टू A sin omega t यहां से जो वेव जा रही है इसको मादो पहले नंबर की वेव है तो हमने इसके लिए लिख दिया यह displacement इसके वेव के किसी भी टाइम की displacement की question है A1 sin omega t ऐसे ही ये second वाली waves आ रही है अब ये कुछ ज़्यादा angle कमर करेगी तो मैंने लिख दिया y2 is equal to a2 sin omega t plus 5 ज़्यादा angle का मतलब इस तरह से तो wave चलती है तो एक wave के angle को 2 pi बोलती है मालों इसने एक wave एक्टर चली वहां तक पहुचने में तो 2 pi angle एक्टर चला तो मैंने लिख दिया 5 ये दोनों wave sign की है जब ये मिलेंगी तो एक और sign की wave प्रडूस होती है ये resultant wave है तो ये resultant displacement हो गया ये resultant amplitude हो गया और resultant जो है wave वो कितना angle मना रही है theta इसके साथ इन दोनों में angle कितना एक्टर था 5 net आ गया theta अगर ये तिमनों फार्मले आपको याद हो गया चुकी हो तो कि याद करने ही पढ़ेंगे आपको अगर प्रस्वन आपकी week है तो अब हम आजाते हैं next formula के उपर जो होता है resultant wave का amplitude कैसे निकाना जासा इसकी बहुत छोटी शी टेकनीक है जो कि अपन वेक्टर वेक्टर एडिशन में सीखते है a1 square, a2 square प्रस 2 a1, a2 cos phi इससे amplitude का square आए ये हमरे पसागए amplitude का square फिर आता है amplitude जो होता है वो होता है intensity होती है i is equal to k into a square तो अगर मैं दोनों side k से multiply कर दू k से यहाँ, k से यहाँ, k से यहाँ इस पूरे को भी k से k से कर दू multiply मनलब root k से और root k से k ही बन गया तो root k into a1 यह बन जाएगा k into a square i यह बन जाए k into a square i1 यह बन जाए k into a square a2 square i2 root k into a1 बन जाएगा root i root k into a2 बन जाएगा root i2 जैसे a1 जो root i1 root i2, cos phi साथ में अब आपको यह 5 फार्मले आप तक याद हो जाने चाहिए और यह चीज़ा यह होती है इसमें मैं कुछ कर नहीं सकता अभी आपको क्योंकि i is equal to k scale होता है इससे ही अपने यहाँ पे आए अब अच्छो इसके बाद यह सारे फार्मले आने के बाद हम देखते है जो यह maxima कब बनेगा और minima कब बनेगा चाहिए मैं constructive interference कहलूं या maxima कहलूं चाहिए मैं destructive interference कहलूं या minima कहलूं यह कब बनेगा यह मैं आपको बता रहा हूँ जब जब भी यह कोस फाई maximum हो जाएगा देखो जो कोस फाई maximum होगा तो कैसा interference बनेगा constructive objective में कोस्टन आगया कि कोस फाई कि वह लिए कितनी होनी चाहिए तो आप बोलोगे one वोके five कितना होना चाहिए इसको हम face difference बोलते हैं तो आप बोलोगे two and five constructive के लिए face difference कितना होना चाहिए two and five वोके path difference कितना होना चाहिए path difference का मतलब क्या होता है बच्चो जैसे देखो अगर मैं इसको angle की टरम में लिखूँगा तो टू पाई लिखूँगा इचाभी कितनी तो lambda wavelength की टरम में को lambda लिखूँगा तो यह जो मैंने अभी बता है ना कि cos one कब आसाता है जब angle कितना हो two and pi मला आप one put करो two put करो तो cos two pi पे भी one होता है four pi पे भी one होता है six pi पे one होता है यह तो मैंने इसके सुरूप बता दिया अब इस two and pi को मैंने क्या प्लाई देखो भी lambda बोलते हैं यह हमारे पास क्या आ गया constructive interference या maxima के लिए तीन objective अलग अलग बन सकते हैं अब बागत यह minima की minima कर गोगा जब यह cos pi कितना हो जाए दोनों में ही minus one में और minus one कब होता है जब जब angle क्या हो या तो pi हो या 3 pi हो या 5 pi हो तो इसकी general टरम बन गी देखो या तो यह question आएगा destructive interference कब बनेगा जब cos pi minus one हो या phase difference 2n minus one pi हो या pi को मैंने अभी भी क्या होला है यहां से क्या बोल सकते हैं 2 pi lambda है तो अकेला pi कितना हो जाएगा lambda by 2 देखो फूर नीचे चला गया तो अकेले pi को मैंने जो लेमडा by 2 तो यह आगया path difference यहां से मरपास लगा कर objective objective बनते जा रहे हैं और direct value put करने बने यह question आएगी इसमें पूट करनी पड़ेगी that's all बच्छो यह wave चली और यह निचे से चली इसको कुछ extra चलना पड़ेगा इसको कितना extra चलना पड़ेगा x d by d इसमें देखो इसको कुछ extra distance चलना पड़ेगा उसको बलते है path difference जो इसमें d होता है na small d यह होता है दो slit के बीच का distance और ही जो capital d होता है यह होता है slit और screen के बीच का distance x होता है center से किसी भी wave की position यहां से आप position निकाल सकते हैं अगर मैं इस x d by d को n lambda के equal क्योंकि यह भी path difference है और यह भी क्या है path difference अगर मैं x d by d को n lambda के equal दिख दूँगा ना तो यह आजाएगा आप इसको जन्नल याद करो मैं इसको trip करो कैसे याद करो देखो सबसे पहलता आप यह समझ लो कि lambda d by d हमारा लिए king factor है यह आप याद कर लो अगर dark bright fringe की बात होगी तो n से multiply करना है और अगर dark की बात होगी तो उसकी position निकालने के लिए 2n minus 1 by 2 से multiply करना है तो dark fringe की position आगी 2n minus 1 by 2 lambda d by d fringe भी ठागी तो वो होते ही lambda d by d है तो मैंने आपको यह वाले फार्मले अब तक बता दिए यह पर पहले यह hide कर देता हूँ जो भी आपको नहीं बताए अभी यह नहीं बता रहा हूँ तो कि यह बिल्कूल cherry on के लिए अपने आप आज़ेंगर वो आगे तो देखोगी पोजिशन हो ब्राइट फ्रिंज आए तो lambda d by d को n से multiply डार्क फ्रिंज आए तो 2n-1 by 2 से multiply lambda d by d आजाएगा फ्रिंज वीट साथे तो वही lambda d by d होता है अब आज़े अंगुलर पोजिशन भी ही center से कितने अंगल बन रही है यह थीटा मुझले भी कितने अंगले बन रही है तो बस डी डी हटा देगे तो एंगुलर पोजिशन आजाएगी इसकी एंड लैम्डा यह जो सलिट है इनमें खास बात होनी थी यह यह है ना सेम फ्रिक्वेंसी क्योंने थी जैसे मनलो यह वेव जा रही है अब यह किसी और को तब ही cancel या add कर सकती है जब बिलकुल यह matching हो रही हो इनकी बिलकुल matching हो रही हो इसका बोलते है जिन में क्या हो या तो जीरो फेस्ट डिफेरेंस हो और फेस्का ना एंगर कर दिफेरेंस ना आई या जो आगया परमेंट कोंस्टेंट रहे या क्या हो ऑन्स टेंट फेस डिफेरेंस्का मतलब या तो बिल्कुल साथ के साथ चले नेक टू नयक जैसे चल रहे हैं इस को बोलते हैं, फ्रिक्वेंसी क्या हो, same, या तो zero phase difference हो, constant phase difference हो and same frequencies ही इसको बोलता है, coherent source, और इस तो light होनी चाहिए, ये एक wavelength क्यों नीच चाहिए? एक ही कलर कि ऐड़र की जो light निकलता है, उसको बोलते हैं, सब्सक्राइब यहां सब्सक्राइब आपको जो कैसे अब ये मां की संता ने ची मतब शेम फ्रिक्वेंची की चीए तो लाइट आदे इनको बोलते हैं अपन कोहरेंट कोहरेंट दूसरा ये एक सिंगल कण्यों कि मोनो chromatic monochromatic और दूसरी बात यह सोर्स इतने जल्दि हैं गया है तो हम कैसे बनाते हैं वो मैंब आपको बता रहें हम एक और सोर्स लेख लेखे जैसे बड़ा बलप मैने यहां लगा दिया यह मैंने क्या किया एक गत्ता ले लिए एक मैंने बोड ले लिया इसके नवर दो होल कर दिये, यह जो होल है यह दो नो क्या बन के हमारे पाँ सोर्स, S1 और S2, इनको बलते हैं स्लिट्स, यह में सोर्स होता है हमारे पास, इससे अब जो निकलेंगे न, यह लाइट भी यह बनी तो यहां से, तो सेम अनर्जी की होगी, यह यह एक तरह से और वो कैसे, इस तरह से मानलो हमने एक लाइट भेज़ दी इसके अंदर, मानलो कि हमने टोर्च ले लिए, इस टोर्च से एक लाइट हमने यहां भेज़ दी, दूसरी एक मिरर पे लगी, उस मिरर पे लगके वो यहां चली गी, तो अब यह दोनों लाइट का सोर्स एक है, यह भी हम बना सकते थे, तो ये हमारे पर दोते है coherent source, अब बाद आती कि सर इतना तो समझ आ गया, सारे का सारे topic भी समझ आ गये, अब आप हमें है ना, बस जल्दी से इसमें difference बता दो और खतम कर दो, तो last एक दो मिन्ट का और काम रह गया, इसमें मैं आपको difference बता देता हूँ, और इससे सारे फार में आपकी revise भी हो जाएंगे, चली बच्चों, देखो, जो interference होता है, इसके अंदर इस तरह से दो, दो हमारे पास slit होती है, और diffraction में क्या होती है, एक ही slit, interference होता है, light का mix होना, और energy का redistribute होना, हाँ, एक और important बाद, चाहिए star डाल के लिख लो, जब भी दो वेव अपस में ultimate होती है, मतलब एक की क्रस दुसरे की टव, तो energy खतम नहीं होती, वो redistribute होके आगे चली जाती है, तो ये नरदी का नरदी का redistribute होता है, इसमें एक slit होती है, बीच में एक slit होती है, इसमें क्या होती है, बहुत सारी slit, अब मैं ये का रहा हूँ कि slit होती है, इसका मतलब यह नहीं कि source एक है, हम इसके अंदर छोट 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 पार्टिकल को source माल लेते हैं, कोई पूछले, इसमें slit कितनी एंटर फिर्ज में दो, तो इसमें एक, उसमें source कितने दो, वो दो ही source मालते हैं, इसमें एक slit को हम कई सारे source माल लेते हैं, इसमें intensity same रहती है, जो भी सामने जो चमक produce होगी न, अचा वो चमक को जो 3D में देखते हैं, तो उसका मोलते है fringe, क्या मोलते है fringe, क्यों कि जो light चमक उपर produce कर रहे हैं, वो नीचे भी करते हैं, साइड में भी होती हैं, तो एक fringe बन जाती है, इसमें क्या होता है, इसमें सेंट्रल जो fringe होती है, उसकी intensity हाई होती है, फिर कम होती रहती है, इसमें हर fringe की intensity सेम होती है, यह सारा मैं आपको बता चुका हूँ, आप देखो इसमें खास क्या बात है, जो इसमें fringe width थी, वही इसमें fringe width, जो इसमें position of bright fringe थी, इसको मैंने एक्सान लिखा था, इसमें वो position of dark fringe है, देखो, position of dark fringe, dark fringe कैसे है, इसमें क्या थी, position of bright fringe, xn, n, lambda, d, why, d, इसमें दी, डार्ट की ती, एक थोटा है, इसमें बस प्लस है, इसमें माइनस होओद इसमें प्लस है, बिसमें प्लस आइगा, बगी सम्मेश भी क्या समय में आ गया जो इसमें डोनमे से लेगी में से जो सेंटर के उपपर है जो सेंटर के उपपर इसके में बनेगी कि और हुट होगी से सिंपल जो लिए विव खुना व्षरींट के उपती एक एक इंदर सद। वल्दो fringe की width होती है, वो कितनी होती है, दो गुना होती है as compared to इसमें, यह एक ओर difference है, तो हमने एक बड़ difference को revise कर लेते हैं, सबसे पहला difference तो क्या था, इसमें two slits होती है, इसमें क्या होती है, one slit, interference में क्या होती है हमारे पास, गास, दो source, इसमें infinite source, interference में हर एक fringe की intensity होती है, इसमें हर fringe की intensity होती है, अलग-अलग होती है, इसमें हर fringe की width same होती है, वह कि इसमें भी same है, ब지 Yukto is Central is width होती है, जोंकि Center से बिल्कुल open है, तो इसकी मोटाई please होती है, जो débGS बनेगी हैं, और पे comparison में क्या होती है दो बूर्दे दिखना यहां पर माइनिस हो तो होप सो यहां तक आपको फ़र में समझा चुके होंगे बच्चों इसके बाद इसकी डीपी में और कराऊंगा जिसमें नुमेरिकल आपको सोल कराऊंगा पिर बस मैं यही बात कहना चाहूंगा कि उठा हुआ हर हाथ दूआ के लिए नहीं होत हर परदा हया के लिए नहीं होता चिराग भूठ जाते हैं अपनी ही गलतियों से हर बार कसूर हवा का नहीं होता तो अभी इसकी डीपी करनी है इस फॉरमे की लिस्ट ना लेनी है तो यह तीन चार लेक्सर के अंदर पूरा आपके पाग 100 प्रेंड आपको आ जाएगा थैं